सबको रोजगार देना होगा वैश्विक महमारी करोना के चलते लगिल लॉकडाउन के कारण देश भर में लाखों लोग बेरोजगार हो गए हैं हिमाचर प्रदेश में भी इससे बेरोजगारों की तादात में वृद्धी हुई है आज भारत की जनबादी नौजवान सभा द्वारा रोजगार के मुद्धे को लेकर उपाई कारयाले के बाहर धरना प्रदर्शन किया गया डी वाई एफ आई शिमला शहरी काय अध्यक्ष अमित कुमार ने बताया कि करोना काल के दोरान पूरे देश के अंदर लगभग 12 करोड लोग बेरोजगार हो गए हैं और प्रदेश भी इससे अच्छूता नहीं है आज भारत की जनवादी नौजवान सवा डीवाई खाई शिमला शहरी का इद्वारा जो है रोजगार के मुझ्दे को लेकर आज उपायुक करहले के बार परदेशन किया जा रहा है हम देखते हैं कि इस करोना महामारी के चलते बारा करोड के लगभग पूरे देश के अंदर जो लोग है अपना रोजगार गवा चुके हैं परदेश के अंदर का यूवा है वह उस रोजगार को बंद करें जिससे जो है पूरे देश के अंदर का यूवा है वह उस रोजगार के माध्यां से अपनी आजीविका को सुनीचीत कर सके और अपना रोजगार जो है वह प्राप्त कर सके